हेलो गाइस, मेरा नाम है विजय और आप देखें मेरा YouTube channel InfowithVijay. So guys, इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे टाइमर की वर्किंग के अपने कोड के ऊपर ध्यान देंगे। सो, अभी तक हमने अपनी एप्लीकेशन में इस टेक्स्ट व्यू को अपडेट करना सीख लिया है, कुछ लॉजिक लगा लिया है। सो, अब हम इस टेक्स्ट व्यू की वैल्यू को अपडेट करेंगे जो कि टाइमर है। तो हम यूजर को कुल मिला के नब्बे सेकंड्स देंगे। सो नब्बे सेकंड्स के अंदर यूजर को जितने भी क्वेश्चन डिस्प्ले होंगे उनका आंसर देना है और जितनी जल्दी यूजर अपने एग्जिस्टिंग क्वेश्चन का आंसर देगा वही टाइम उसका कैरी ऑन हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। मीन्स नब्बे सेकंड में अगर यूजर को दस क्वेश्चन का आंसर देना है तो उसे शुरुआती क्वेश्चन का आंसर जल्दी देना होगा। तो हम इसको थोड़ा टफ कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो डिफरेंट टाइमर के कोड को भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इस टाइमर का कोड यूज़ कर रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले आपको जाना होगा हमारी quiz एक्टिविटी डॉट जावा में। तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। देन एट द टॉप हमारे को सबसे पहले वेरिएबल डिक्लेयर करने हैं। सो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो उसमें मैंने सभी बटनों पे लिसनर लगा दिया है। सो मेक श्योर आप उस वीडियो को देख लें ताकि फॉलो अलॉन्ग कर सके इस वीडियो के साथ भी। तो यहाँ पे हम अपने वेरिएबल्स को डिक्लेयर कर रहे हैं। सो यहाँ पे मैं स्पेस बनाता हूँ और मैं सबसे पहले वेरिएबल डिक्लेयर करूँगा कम माई काउंटडाउन टाइमर का। सो मीन्स हमारे को सबसे पहले एक वेरिएबल चाहिए काउंटडाउन टाइमर। तो लिखते हैं यहाँ पे काउंटडाउन टाइमर, क्योंकि एंड्रॉइड एंड्रॉइड में टाइमर के लिए यूज होता है काउंटडाउन टाइमर। तो ये है हमारा काउंटडाउन टाइमर। तो इसका ऑब्जेक्ट मैं बनाऊंगा काउंटडाउन टाइमर। अब मुझे एक वेरिएबल चाहिए जो कि होगा इंट टाइम वैल्यू, जो कि इनिशियल, जो कि एक्चुअल टाइम होगा हमारी quiz का। सो मैं यहाँ पे नब्बे सेकंड्स दे रहा हूँ। तो नब्बे सेकंड्स में यूजर को टाइमर को यूज करना होगा। देन अलॉन्ग विद दैट मैं यहाँ पे प्राइवेट वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा जो कि होगा टाइमर डायलॉग क्लास का। तो सबसे पहले मुझे एक टाइमर डायलॉग क्लास डेवलप करनी होगी। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, देन न्यू पे जाता हूँ, देन जावा क्लास यहाँ पे डिक्लेयर करता हूँ। इसे मैं दे देता हूँ टाइमर डायलॉग। तो ये क्लास का हम डायलॉग से होगी हमारी टाइमर डायलॉग क्लास। तो सिंपली इसे करते हैं ओके। सो ये कस्टम डायलॉग हम डिस्प्ले कराएंगे जो कि डिस्प्ले करेगा टाइमर को। सो गाइस उसके लिए मैं यहाँ पे यूज करूंगा ये क्लॉक ग्रे इमेज। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि ये हमारी इमेज होगी जो ड्रॉएबल पे डिस्प्ले होगी, मीन्स जो हमारा टाइमर डायलॉग होगा। तो आने वाले वीडियोस में मैं इस इमेज का यूज करूंगा। तो वापस से रेस्ट डायरेक्टरी ओपन करते हैं, ड्रॉएबल पे जाते हैं और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देते हैं। मेक श्योर आप ड्रॉएबल डायरेक्टरी में पेस्ट कर रहे हो, ना कि ड्रॉएबल वी ट्वेंटी फोर में। हम हिट करेंगे ओके और देन ये यहाँ पे आप रीनेम भी कर सकते हो। तो मैं क्लॉक ग्रे ही रहने देता हूँ, देन हिट कर देता हूँ ओके। अभी टाइमर डायलॉग को क्लोज कर देता हूँ अभी, क्योंकि हमारे को अपना टाइमर डालना है जो कि हमारी कोई स्क्रीन पर डालना है। मीन्स यहाँ पे अभी हमें टाइमर को डिस्प्ले कराना, वर्किंग पे लाना। अभी तो स्टैटिक वैल्यू दिखा रहा है ट्वेंटी नाइन, तो इसे हमें चेंज करना है कोड के थ्रू। तो काउंटडाउन टाइमर का वेरिएबल डिक्लेयर हो गया। अब हमारे को काउंटडाउन टाइमर को ऑन क्रिएट में दिखाना है। तो सबसे पहले अपडेट क्वेश्चन से पहले ये काम करना है, इससे पहले कि डेटाबेस फैचिंग ऑपरेशन हो जाए उससे पहले हमारे को काउंटडाउन टाइमर को वर्किंग में लाना है। तो सबसे पहले हमें काउंटडाउन टाइमर को ऑब्जेक्ट को एलोकेट करनी है वैल्यू। तो ये होगा हमारा काउंटडाउन टाइमर। तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ काउंटडाउन, ये काउंटडाउन टाइमर है। देन इसको इनिशियलाइज करनी है वैल्यू। तो जावा में एलोकेट करते हैं value by using new operator tradition object oriented approach. Then यहाँ पे न्यू काउंटडाउन टाइमर का आप देख सकते हो कोड स्टार्ट हो चुका है। देन यहाँ पे हमारे को डॉट लिखना है, डॉट करके हमें स्टार्ट मेथड को कॉल करना है। अलॉन्ग विद दैट हमारे को यहाँ पे टर्मिनेट करना है। तो ऑन टिक जो कि हर टिक पे वैल्यू को अपडेट करता रहेगा। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे अब यहाँ पे एरर आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने कोई वैल्यू स्पेसिफाई नहीं करी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो ये लॉन्ग वैल्यू लेगा, तो लॉन्ग डेटा टाइप की ये वैल्यूज होल्ड करेगा हमारा काउंटडाउन टाइमर। तो यहाँ पे मैं देता हूँ थर्टी टू, तो इतने पर्टिकुलर टाइम पे जाके अगर ये थर्टी टू हंड्रेड सेकेंड्स जो कि टाइम मिलीस टाइम इन फ्यूचर है, तो अगर हमारा वैल्यू वन के इक्वल हो जाएगी, अगर यहाँ पे आप ट्वेंटी टू देते हो तो जो वैल्यू है अगर टेन हो जाती है तो टाइमर स्टॉप हो जाएगा। तो अगर थर्टी टू दोगे तो वैल्यू जो होगी जब तक जीरो नहीं होती तब तक टाइमर स्टॉप नहीं होगा। तो ये मैं आपको चेंजेस करके बताऊंगा जब हम application रन करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे थाउजेंड देता हूँ कि हर एक सेकंड के बाद हम टाइमर को डिक्रीमेंट करेंगे, तो वो कितना डिक्रीमेंट वैल्यू हम चाहते हैं। देन यहाँ पे ऑन टिक में इसके अंदर हमारे को अपने टाइम टेक्स्ट वेरिएबल को अपडेट करना है, जो कि ये वेरिएबल है, जो कि ये टेक्स्ट व्यू, तो इसके वेरिएबल का हमने वैल्यू ऊपर डिक्लेयर कर रखी है। अगर आपको नहीं पता तो पिछले वीडियोस को आपको देखना होगा। तो time text dot set text method का यूज करेंगे। Then string dot value of को हम कन्वर्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे हमारे को टाइम वैल्यू को पास करना है। तो टाइम वैल्यू जो कि मैंने इनिशियलाइज किया नाइन्टी, वो प्रिंट होएगी। देन आफ्टर थोड़ी देर के बाद हर टाइम टिक के बाद मैं वैल्यू को डिक्रीमेंट करूंगा। तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ time value, not time text, is going to time value, then minus minus करेंगे, देन इक्वल टू इसी वैल्यू को हम इनिशियलाइज करा देंगे टाइम वैल्यू। तो ये पर्टिकुलर वही एक ऐसी अप्रोच है कि आप कैसे लिखते हो कोड को। ये एक्चुअल में हो ये रहा है कि यहाँ पे टाइम लिखा, टाइम फिर क्या होगा, टाइम माइनस होके टाइम माइनस, और यहाँ पे अभी वन से इंक्रीमेंट करना है, टाइम वैल्यू गलत वैल्यू इनिशियलाइज की है, देन माइनस वन एक्चुअल में ये स्टार्ट हो रहा है, तो इसी का ये शॉर्ट वेरिएशन है, शॉर्ट वे से मैंने लिख दिया, ऐसे भी लिख सकते हो तो भी वर्किंग चलेगी। देन इसके बाद हमारे को कंपेयर करना है कि जब टाइम वैल्यू इक्वल हो जाएगी तो यहाँ पे हमें कंपेयर करना time value, then time value not true, it's actually time value. तो अगर टाइम वैल्यू इक्वल है हमारे माइनस वन के, जो कि एक समय आएगा कि टाइम वैल्यू माइनस वन के इक्वल हो जाएगी, तो उस केस में हमारे को गाइस एक चीज़ को करना है कि जब भी अगर हमारा टाइमर होगा तो हमारे को यहाँ पे बटन्स को भी डिसेबल करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक सिंपल सी लाइन लिख देता हूँ, we need to disable the button, जो कि हम अपने आने वाले टाइम पे करेंगे, क्योंकि अभी डिसेबल बटन का कंसेप्ट स्टार्ट नहीं किया मैंने, डिसेबल दी बटन। तो ये पर्टिकुलर काम हम करेंगे हमारे आने वाले वीडियोस में। तो ये पर्टिकुलर हमने इफ कंडीशन को चेक कर लिया। अब जब ऑन फिनिश, जब टाइमर रीच हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, मीन्स जब ये टेक्स्ट की वैल्यू जीरो हो जाएगी, एक समय ऐसा आएगा जब नब्बे से वैल्यू जीरो हो जाएगी तो हमारा टाइमर फिनिश हो जाएगा, जो कि सेट इंटरवल में हमने ऊपर स्पेसिफाई कर रखा है, जो कि ये। तो उसके बाद हमारे को ऑन फिनिश में वापस से हमारा कंट्रोल आ जाएगा। तो यहाँ पे हम अपना टाइमर डायलॉग को डिस्प्ले कराएंगे। तो चलिए यहाँ पे भी एक कमेंट लिख देते हैं, we will display a timer dialog. तो ये होगा हमारा टाइमर डायलॉग डिस्प्ले। तो इस पर्टिकुलर वे से हम टाइमर डायलॉग को डिस्प्ले करेंगे। तो ये हो चुका है हमारा टाइमर यहाँ पे अब रेडी। तो चलिए application को रन करके देखते हैं, देखते हैं कि टाइमर टेक्स्ट हमारा डिस्प्ले हो रहा है हमारी ऐप के अंदर कि नहीं। तो आप देख सकते हैं application अब हमारी स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइमर इस समय वर्किंग पे आ चुका है। तो टाइमर जब एक समय जीरो हो जाएगा तो उसके बाद ये स्टॉप हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि एट्टी सेवन पे ही जाके रुक गया है। तो उसके पीछे कारण यहाँ पे मुझे देखना पड़ेगा कि एट्टी सेवन पे जाके क्यों रुक गया है।
तो आप देख सकते हैं कि 87 पे जाके हमारी वैल्यू रुक गई है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे आपको वैल्यू स्पेसिफाई करनी है थर्टी टू थाउज़ेंड। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो मैंने जल्दबाजी में यहाँ पे थर्टी टू हंड्रेड ही डाल दी थी, तो थर्टी टू थाउज़ेंड वैल्यू डालनी है। मैं दोबारा से रन करते हैं तो इस बार टाइमर हमारा पूरा चलेगा, तो हमें वेट करना होगा। तो ये एटी नाइन, अब एट्टी सेवन पे वैल्यू नहीं रुकेगी। सो मैं यहाँ पे वैल्यू इनिशियल वैल्यू थोड़ी सी कम करता हूँ सो दैट कि आप हम डीबगिंग जल्दी कर सकें, क्योंकि नब्बे सेकंड का वेट काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं दस स्पेसिफाई करता हूँ वैल्यू, देन रन करता हूँ। तो दोबारा से अब हम application को रन कर रहे हैं। अब ये टेन से वैल्यू तो आप देखना कि ज़ीरो हो जाएगी, एक समय आएगा जब टाइम वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। सो ये अब हो चुकी है हमारी वैल्यू ज़ीरो, यानी हमारा टाइमर प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अभी इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होती रहेगी वैल्यू, क्योंकि स्टॉप नहीं होगा। स्टॉप करने के लिए हमारे को यहाँ पे टोस्ट वगैरह डिफाइन करना होगा और कुछ डायलॉग वगैरह दिखाना पड़ेगा। तो माइनस वन पे हमने जो यहाँ पे डिसेबल बटन का जो कंसेप्ट यूज़ किया है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे, क्योंकि जब माइनस वन वैल्यू हो जाएगी तो हमारे को यहाँ पे टाइमर डायलॉग डिस्प्ले कराना है। तो आप यहाँ पे अभी मैं एक टोस्ट टाइप कर देता हूँ, टोस्ट डॉट, तो बेसिकली मैं टोस्ट जो प्री बिल्ट होता है एंड्रॉइड का वो वाला यूज़ करता हूँ, ये वाला टोस्ट, तो जिससे जल्दी काम हो जाएगा। तो यहाँ पे टाइम फिनिश्ड लिखते हैं, टाइम फिनिश्ड, ये हो गया हमारा टाइम फिनिश। अब दोबारा से रन करते हैं application को। तो हेयर गो, application दोबारा से रन हो चुकी है हमारी। एंड देन इसके बाद तो आप देखना टोस्ट डिस्प्ले हो जाएगा, तो वहीं पे हम अपना टाइमर डायलॉग को डिस्प्ले करेंगे। तो आप देख सकते हो ये टाइम आ चुका है, टाइम फिनिश्ड। तो अभी हमारे को केसेस हैंडल करने हैं कि जब हम बटन पे प्रेस करें तो वापस से मैं इसकी वैल्यू को 90 सेट कर देता हूँ, क्योंकि अब टाइमर हमारा प्रॉपरली वर्क कर रहा है। क्योंकि मैं ये कहना चाहता था कि जैसे ही हम ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, तो अगर मैं दोबारा से application को रन करूँ तो कहाँ है हमारी application, तो एक्चुअली में ये मेरा लॉन्चर स्टॉप हो जाता है, तो मुझे डायरेक्ट रन करनी पड़ेगी application को, क्योंकि मैं इसके एमुलेटर के लॉन्चर में जाके अगर करता हूँ रन तो application रन नहीं होती। I don't know कि क्यों नहीं होती, क्योंकि एमुलेटर में प्रॉब्लम है। तो कहने का मतलब ये कि जैसे हम इसको टच करें तो हमारा जो टाइमर है वो स्टॉप हो जाए, क्योंकि अभी हमारा आंसर प्रोसेस में जा चुका है। तो इस चीज़ को हमें हैंडल करना है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, तो हमें सबसे पहले अपडेट क्वेश्चन पर जाना, जब हमारा क्वेश्चन अपडेट होगा तो हमारे को टाइमर को कैंसिल करना होगा। तो ये काम भी हमें करना है। अलॉन्ग विद दैट, तो इसको कैंसिल करने के लिए हमें सिंपल से प्री डिफाइंड मेथड है जो कि काउंटर ऑब्जेक्ट के साथ यूज होगा, तो काउंटडाउन टाइमर कैंसिल। तो ये मैंने काउंटडाउन टाइमर को कैंसिल कर दिया। अलॉन्ग विद दैट जब भी हम बटन पे टैप करेंगे, जैसे कि हमारा बटन ए है, तो हमारे को सबसे पहले काउंटडाउन टाइमर को कैंसिल करना है सबसे पहले, ताकि हम टाइम को सेव कर सकें। देन यही सेम प्रोसेस हमारे को बी बटन पे भी यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ काउंटडाउन टाइमर डॉट कैंसिल।
कैंसिल अब मैं कॉपी कर लेता हूँ। देन यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस बना लेते हैं कि ताकि जो कोड आपको क्लीनली दिख जाए कि क्या कर रहे हैं इस वीडियो में। देन इसके बाद यहाँ पे पेस्ट करूँगा। देन इसके बाद बटन डी पे पेस्ट करूँगा। सो अब हमने ये सभी जगह पेस्ट कर दिया बट चाहता हूँ कि जब हम यूज़र ऑन पोस्ट प्रेस करें मेथड तो एक्टिविटी लाइफ साइकिल के मेथड पे भी हमारे को कॉल करने होंगे एक पर्टिकुलर कोड को, जो कि काउंटडाउन डाउन टाइमर कैंसिल जब यूज़र पोस्ट स्टेट में लेके जाता है मीन्स जब हमारी application पोस्ट स्टेट में जाती है तो मैं चाहता हूँ कि टाइमर रुक जाए। तो उसको हमें कैसे रोकेंगे? तो अभी देख सकते हो टाइमर फ्रीज हो गया है, क्योंकि application फ्रीज होगी, मैं यूज़ नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे लिखते हैं काउंटडाउन टाइमर डॉट कैंसिल तो ऑन पोज में हमें कैंसिल करना है टाइमर को देन इसके साथ साथ मैं ऑन स्टॉप भी यूज़ करूँगा। तो ऑन स्टॉप मेथड को ओवरराइड कर लेते हैं। ये सारे के सारे एक्टिविटी लाइफ साइकिल के मेथड हैं। अगर आपको नहीं पता तो आप मेरे ही चैनल पे कुछ वीडियोस देख सकते हैं, जो कि एक्टिविटी बेसिक्स हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट हो गया गलती से। यहाँ पे मुझे काउंटडाउन टाइमर लिखना है, क्योंकि बोलने में ध्यान नहीं दिया मैंने। तो यहाँ पे कैंसिल मेथड कॉल करेंगे। देन ऑन डिस्ट्रॉय के अंदर भी सेम वही। तो सभी मैं यूज़ कर रहा हूँ ताकि ऑन द सेफेस्ट साइड जो जो एक्टिविटी लाइफ साइकिल के मेथड होते हैं तो काउंटडाउन टाइमर हमारा बच जाए, क्योंकि काउंटडाउन टाइमर डेफिनेटली हमारी application को प्रॉब्लम में ला सकता है। तो यहाँ पे मैं एक और मेथड कॉल करूँगा, जब ऑन डिस्ट्रॉय होगा तो एक्टिविटी फिनिश हो जाए। इसके बाद ऑन बैक प्रेस को भी हमें कॉल करना है। सो ऑन बैक प्रेस के अंदर भी हमें काउंटडाउन टाइमर और एक्टिविटी कॉल करना है फिनिश वाला। तो जैसे यूज़र बैक प्रेस करेगा तो ये ऑटोमेटिकली एक्टिविटी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। देन ऑन रिज्यूम पे जब यूज़र पॉज स्टेट से वापस से रिज्यूम करेगा हमारे application को तो यहाँ पे हमारे को ऑन रिज्यूम को कॉल करना है। सो स्मॉल ऑन होगा। देन इसके बाद आर ई जो हमारा रिज्यूम है तो रिज्यूमे में मैं क्या करूँगा काउंटडाउन टाइमर को स्टार्ट कर दूंगा। सो काउंटडाउन टाइमर डॉट जो कि इस समय हम स्टार्ट करेंगे काउंटडाउन टाइमर को, जहाँ से छोड़ा वहीं से हम दोबारा काउंटडाउन टाइमर को स्टार्ट कर देंगे। सो ये पर्टिकुलर मेथड की जरूरत है, रीस्टार्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी आई थिंक. अगर पड़ेगी जरूरत तो आप ओवरराइट कर सकते हो, बट इतने से काम चल जाएगा। तो अब हमारा टाइमर वर्किंग कर रहा है, हमने अपडेट टेक्स्ट में भी सभी टाइमर को स्टॉप कर दिया। अब रन करके देखते हैं application को। सो टाइमर का खेल थोड़ा सा अलग मैंने किया है। तो ये देख सकते हैं आप, अब application रन हो रही है। तो अब यहाँ पे देखना 88 हो गया। अब जैसे मैं ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ तो टाइमर रुक चुका है, जैसा कि हम चाहते थे। आप देख सकते हो ये। और यहाँ पे एक चीज़ मैंने यहाँ जो जो पैडिंग है वो मैंने घटा दी है, क्योंकि बड़े बड़े दिख रहे थे बटन। तो अगर आपको थोड़ा सा यूआई चेंज नजर आ रहा होगा तो वो ये कि मैंने यहाँ पे जो कंस्ट्रेंट है उसको ज़्यादा thirty two thirty two set कर दिया लेफ्ट राइट से। अब आप देख सकते हो कि एक बार टाइमर स्टॉप हो गया तो दोबारा स्टार्ट नहीं हो रहा, तो हमारे को टाइमर को दोबारा से स्टार्ट भी करना है। सो ये हो क्या रहेगा, इसकी मैंने एक जगह पे गलती कर दी है, वो ये है कि मैंने अपडेट पे भी टाइमर को कैंसिल कर दिया, जो कि अपडेट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमें टाइमर को स्टार्ट करना है, ना कि कैंसिल, क्योंकि ये हर बार नया quiz क्वेश्चन पे अपडेट होएगा। तो इस केस में हमारे को टाइमर को रीस्टार्ट करना है। तो आप देख सकते हो जो फ्रीजिंग वाला कंसेप्ट है वो सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि एक बार टाइमर कैंसिल हो गया तो वापस से रिज्यूम नहीं हो रहा।
तो अब जाकर आप देखेंगे तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया ऑप्शन, यानी आपको इस प्रोसेस में चली गई है ये वाला क्वेश्चन की प्रोसेस होके वापस आ जाएगा। तो रेड हो गया, फिर इसके बाद ये ग्रीन कर देगा। ग्रीन कर दिया, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे तो आप देख सकते हो टाइमर फिर से कंटिन्यू हो गया वहीं से। तो इससे यूजर को लीड मिलेगी, जितनी जल्दी वो क्वेश्चन को आंसर करेगा उतना ही उसका टाइम सेव होगा। टाइम सेव होगा तो हमें गेम ओवर करना है, मीन्स टाइम अप और गेम को क्लोज करना है। तो ये कंसेप्ट हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि इसके लिए हमारे को एक लेआउट क्रिएट करना होगा और हम कस्टम डायलॉग डिस्प्ले कराएंगे जो कि होगा टाइमर डायलॉग। सो ये काम हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे Like करें, Share करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें by pressing the bell icon, ताकि सबसे पहले आपको ऐसे ऑसम वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है तो जरूर इसको 10 से 20 लाइक्स जरूर दीजिए और कमेंट करके जरूर बताओ कि कैसी लग रही है ये सीरीज, और ऐसी और सीरीज अगर आप चाहते हैं तो जरूर कमेंट करके बताओ। और आप मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हो। Thank you for watching, see you in the next video.